नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल यू के वीडियो वर्ल्ड में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको लतिका भंडारी के बारे में बताने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो लतिका भंडारी सिर्फ प्रदेश में ही नहीं बलकि पूरे देश में एक जाना पहचाना नाम बन कर हम सभी के सामने हैं लतिका भंडारी गुहाती में हुए टक्षिन एशियाई खेलों में गोल्ड मैधिलिस्ट हैं यह लिए आपको बता देते हैं लदिका भंडारी के बारे में और भी बहुत कुछ हर एक पिता का सपना होता है कि उसकी बेटी नाम कमाए दुनिया में उनका नाम रोशन करे कुछ ऐसा ही कर दिखाया है मध्यप्रदेश राज्य ताइक्वांडो अकादमी के खिलारी लदिका भंडारी लदिका भंडारी वैसे तो मध्यप्रदेश राज्य के ताइक्वांडो अकादमी के खिलारी हैं लेकिन उनका ग्रह नगर नैनिताल उत्राघंड में है वो एक त रजपन से ही टाइकवांडो के खेल में रूची रही है। इसकूल लेवल पर ही लतिका ने अपने खेल से सभी को प्रभावित कर दिया था। फिर उनका इस खेल में जुनून और लगन बढ़ती चली गई। उसके बाद लतिका ने बहुत मेहनद की ना उन्होंने दिन देखा ना देखी रात। और इस स्केल में आगे जाने के लिए काफी सारी कठिनाईयों का भी उन्हें सामना करना पड़ा लेकिन उन्होंने भार नहीं मानी। और इसी का नतीज़ा है कि आज लतिका प्रदेश ही नहीं बलकि देश में एक जाना पहचाना नाम बनकर उबरी हैं। आज कई प्रदेश के खिलाड़ी लतिका को अपना रोल मॉडल मानते हैं। उत्राकन की रहने वाली लतिका कहती हैं कि ताइक्वांडो में स्टामिना की बहुत ज़्यादा ज़रुरत होती है। बहुत शॉर्ट टाइम में आपको अपने जो विरोधी होते हैं उनको हराना होता है। तो इसके लिए माइंड कूल होना चाहिए और साथ ही आपका स्टैमिना भी बना रहना चाहिए। तो बताती हैं कि इसके लिए को योगा और म्यूजिक सुनना पसंद करती हैं। ताकि मैच से पहले उनका माइन भी कुई रहे और सांथी उनका स्टैमिना भी बना रहे है इसके अलावा लतिका बताती है कि यह एक ऐसा खेले जिसके लिए उन्हें अपनी डाइट पे भी काफी ज्यादा धान देना होता है अब चलिए आपको बता देते हैं इनकी फामली के बारे में इनकी फामली में कौन-कौन है तो इनकी फामली में इनके ममी पापा है और इनका एक बड़ा भाई भी है इनके पिता श्री महेन सिंग भंडारी जो है वो आर्मी में रह चुके हैं असम राइफल्स में रह चुके हैं और इनकी माता जी जो है एक हाउस वाइफ है लतिका से जब ये पूछा गया कि उनका रोल मॉडल कौन है तो उन्होंने बताया कि उनके पिता श्री महेन सिंग भं और वहीं से उन्होंने उस खेल की बारिशियों को देखा और फिर इसकूल लेवल पे उन्होंने कई सारे मैडल जीते और तब उनके पिता ने उनसे कहा था कि इस जीत को जो है इसी तरह आगे तक कायम रखना 26 वर्सिय लतिका बताती है कि इस खेल के लिए यानि ताइकवांडर को जब खेल है उसके लिए कैपेबल होना बहुत जरूरी होता है खिलाडी को हाइड, lean body, explosive maskness जो है बहुत ज्यादा जरूरी होती है तो इसके लिए हर एक खिलाडी को जो है इन बातों का ध्यान देना उनमें काफी सारे पदग जीतें इसके साथ ही इसको लेवल्स पे तो कई सारे मैदल्स जीत चुकी है और लतिका की इस अचीवमेंट के लिए जो MP गवर्मेंट है यानि जो मध्यप्रदेश गवर्मेंट है उन्होंने लतिका को प्रदेश का सरवोच जो खेल पुरशकार ह उससे भी सम्मानित किया और साथी खेल विभाग ने उन्हें इश्रेणी का कोज भी बनाया है तो लतिका ने जो है काफी कम उम्र में ही इस खेल को देख लिया था और तबी से उनकी रूची जो है इस खेल में बढ़ गई थी उनके पिता ने उन्हें जनरल फिटनेस के लि में जो है 2004 में खेलना शुरू कर दिया था और काफी जल्दी और काफी कम एज में उन्होंने अपना पदग भी जो है जीत लिया था अब बात कर लेते हैं लेतिका भंजारी के करियर अचीवमेंस की तो उन्होंने कई जारे मैडल जीते हैं लेकिन उनकी सबसे पहली जो अं प्रांज मैडल जीता फिर मलेशिया में भी सिल्वा मैडल और फुजेरा ओपन 2018 में भी एक गोल्ड मैडल जीता तो 2014 में उनकी सबसे पहली जो इंटरनेशनल जीत थी वो थी ताशकन में केले गए एशन चैंपियंशिप में जहां उन्होंने प्रांज मैडल जीता था इसक 2018 में मलेशिया ओपन जो की वाललंपूर में वहां पर उन्होंने सिल्वा मैडल जीता इसके बाद 2018 में ही फुजेरा में हुए फुजेरा ओपन में उन्होंने गोल्ड मैडल जीता तो इस तरह उनके जो मैडल्स हैं उनकी पेरिस काफी लंबी है इस तरह जो लतिका भंजार उन्होंने काफी कम उम्र में ही एक उचा मुकाम जो है हासिल कर लिया है लतिका भंजारी भले ही नैशनल लेवल पर मध्यप्रदेश को रिप्रेजन करती हैं लेकिन इसके बावजूद भी उत्राखन में उनके कई सारे चाहने वाले हैं और साथ ही उत्राखन को उन पर पर भी अपनी एक पहचान बनाई है और इसी तरह वे काम्याब होती रहे हम सिर्फ यही कामना करते हैं और उनको उनकी सफलताओं के लिए उनके अचीवमेंट्स के लिए बहुत-बहुत बधाई देते हैं और साथ ही उनके आने वाले प्यूचर के लिए उन्हें खूब सा में कॉमेंट करिएगा इसके अलावा इसी तरह नई नई वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल यूके वीडियो वाल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यादा